Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan geography में आज अपन बात करेंगे राजस्थान में एनिमल हस्बेंड्री के बारे में कि टोटल लाइव स्टॉक क्या है, कौन-कौन सी ब्रीड्स राजस्थान में मिलती हैं। और आज स्पेसिफिकली अगर अपन बात करें तो आज दो एनिमल्स के बारे में बात करेंगे। एक तो अपन काऊ मतलब कैटल्स के बारे में बात करेंगे, दूसरा अपन बफेलोज़ के बारे में बात करेंगे। और साथ में अपन थोड़ा ये देखेंगे कि ये जो सेंसस होता है, Livestock census जो होती है, मतलब ये पशुओं की जो जनगणना मतलब एक गणना होती है, वो कौन सा डिपार्टमेंट करता है, अभी तक कितने बार हो चुकी है, कब शुरू हुई थी और अभी जो रिसेंटली हुई है उसकी क्या स्पेसिफिक मतलब स्पेशलिटी क्या रही है, उसके बारे में अपन जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो इसके बारे में अपन बात करेंगे Rajasthan Geography के अंडर में। ये अपना Part-1 रहेगा, और भी पार्ट्स आएंगे जिसके अंदर अदर एनिमल्स जो बचेंगे वो अपन कवर करेंगे। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलो। देखो, एनिमल रिसोर्सेज की बात करें राजस्थान की, तो इंडिया में राजस्थान एक प्रोमिनेंट प्लेस रखता है, बहुत ही रिच स्टेट है in terms of animal resources, animal wealth के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए राजस्थान को इंडिया में। और देखा जाए तो टोटल अगर इंडिया में 100 टोटल नंबर्स हैं एनिमल्स के, तो उनमें से 11.27% से भी ज़्यादा है वो राजस्थान में मिलते हैं। मतलब कंट्री के जितने टोटल एनिमल वेल्थ है उसकी लगभग लगभग 11.27% जो है वो राजस्थान में मिलती है। Livestock census जो होती है, पशुओं की जो गणना होती है वो हर 5 साल में होती है। ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये हर 5 साल में ये गणना होती है और ये की जाती है Revenue Board of Ajmer. Ajmer में जो राजस्थान का Revenue Board है, राजस्व मंडल जिसको बोला जाता है हिंदी में, उसके द्वारा की जाती है टिल लास्ट सेंसस। जो last live sense, livestock census हुई थी तब तक केवल Revenue Board ही इसमें इंडल्ज्ड रहता था। पर अभी जो करंट जो, अ, सेंसस हुई है Livestock census, उसके अंदर क्या अपडेट हुए हैं वो अपन आगे स्लाइड पे देखेंगे। पहली Livestock census की अगर बात करें इंडिया में तो वो हुई थी nineteen twenty, nineteen nineteen, nineteen twenty, उन्नीस सौ उन्नीस बीस के साल में। That means Britishers ने ही शुरू कर दी थी animal livestock, sorry livestock census को। अभी जो प्रीवियस जो हुई है वो 2012 में 19वीं Livestock census हुई थी, जिसके हिसाब से टोटल लाइव स्टॉक या एनिमल रिसोर्सेज की बात करें राजस्थान में तो वो थी पाँच crore seventy seven lakh. That means five crore seventy seven lakh was total numbers of animal in Rajasthan during nineteenth live Census which was conducted in 2012। Is it okay? तो आगे चलते हैं। अब बात करते हैं अपन 20th एनिमल सेंसस के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप नाइन्टीथ की जो है वो डेटा ज़रूर से नोट डाउन कर लो, क्योंकि होता क्या है अभी जो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम्स जो होती है ना उनके अंदर आपको कहीं भी रेलेवेंट चीज़ें पूछ ली जाती है कि लाइव स्टॉक के नंबर्स में इंक्रीमेंट हुआ है या डिक्रीमेंट हुआ है, पिछला कब हुआ था 2012 में, तो अपकमिंग कब होना चाहिए था, रिसेंट जो लेटेस्ट होना चाहिए वो कितना 2012 में या 5 ईयर के अकॉर्डिंग 2017 में होना चाहिए था, पर हुआ कब, वो थोड़ा लेट हो गया, उसके बारे में अभी अपन देखेंगे। तो अब बात करते हैं जो लेटेस्ट Livestock census हुआ है, एनिमल सेंसस हुआ है 20th, उसके बारे में। ये शेड्यूल तो हुआ था 2017 में, बट स्टार्ट हुआ फर्स्ट अक्टूबर ऑफ 2018 में। इसकी वजह क्या थी? ये राजस्थान में जितने भी अभी तक Livestock सेंससेस हुए हैं उनके अंदर फर्स्ट डिजिटल Livestock census रही। मतलब इसमें ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, कैमराज, ठीक है, और जो भी कोई इन्फॉर्मेशन आ गई, फॉर एग्जांपल अगर किसी एक ऑनर के पास में 5 गायें हैं, 5 भैंसें हैं, तो इनकी भी डिटेलिंग ऑनलाइन फिल की जा रही है कि ये पांचों भैंसें और पांचों गायें कौन सी ब्रीड की है, क्या इनसे मिल्क प्रोडक्शन हो रहा है और कितने सालों से ये ऑनर अपने पास में ये गायें और भैंसें रख रहा है और कितने काफ्स हैं इनके, कितने बच्चे हैं इनके, वो भी चीज़। तो कहने का मतलब यहाँ पर डिजिटल डिजिटाइजेशन भी एड ऑन कर दिया गया है 20th एनिमल, एनिमल सेंसस में, जो कंडक्ट हुई फर्स्ट अक्टूबर 2018 में। और ये जो एडवांसमेंट का जो पूरा सिस्टम इंटरफेस क्रिएट करना था, दैट कॉज द डिले, इस वजह से डिले हुआ। जो 2017 में जो सेंसस होने वाला था वो कब कंडक्ट हुआ, स्टार्ट कब हुआ, फर्स्ट अक्टूबर ऑफ 2018। अभी राजस्थान के दो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट हैं, एडमिन्स हैं, वो इस एक, मतलब एक से, इस सेंसस को एग्जीक्यूट कराने में एक्टिवेटेड रहे। एक तो था Revenue Board of Ajmer, जो कि पहले से था, वो 19वीं जो सेंसस हुई तब तक तो था ही, पर अभी एनिमल हस्बेंड्री डायरेक्टरेट, इन दोनों ने मिलके और फिर ये एग्जीक्यूशन किया है 20th एनिमल सेंसस का। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। और ये जो Livestock census हुई, ये डिस्ट्रिक्ट्स जो राजस्थान के टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इन थर्टी, टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर अलग-अलग, अलग-अलग ऑफिसर्स के अंडर में कंडक्ट की गई। और वो ऑफिसर कौन थे, हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर Livestock census ऑफिसर, अ, अपॉइंट किया गया, और वो अपॉइंटमेंट नहीं, जस्ट एक कैटेगरी प्रोवाइड कर दी गई है, एक और काम प्रोवाइड कर दिया गया है किसको, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को। दैट मीन्स कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के अंडर में ही जिले के अंदर एनिमल सेंसस कंडक्ट की जाती है। This is very important thing. और ये जो डेटा कलेक्ट करना शुरू किया था फर्स्ट अक्टूबर 2018 को, ये रिलीज़ किया गया सिक्सटीन्थ अक्टूबर 2019 को।
सोलह अक्टूबर को। अब ये डेटा कुछ और क्लियर होके आता, डिटेल के साथ आता, तब तक आपको पता है कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक का थ्रेट आ चुका था, नहीं तो जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी या फिर फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आ जाता है ये पूरी डिटेल, सारी माइन्यूट डिटेल की कौन से ज़िले में सबसे ज़्यादा लाइव स्टॉक है, कौन से ज़िले में भैंसें ज़्यादा है, कौन से में भेड़ें ज़्यादा हैं, पर वो डिटेल अभी तक नहीं आ पाई है, reason being COVID nineteen outbreak. Okay, तो आप देख सकते हो कोविड नाइन्टीन का कहाँ कहाँ क्या क्या असर आ रहा है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, आप इन चीज़ों को as it is note down कर लो और याद रखो, इनको रिवाइज करो बार बार। अगर टोटल नंबर ऑफ लाइव स्टॉक्स की बात की जाए तो राजस्थान में अभी हो रहे हैं पाँच करोड़ अड़सठ लाख, कौन सी ट्वेंटियथ Livestock census के अकॉर्डिंग, जबकि यूपी में है सिक्स करोड़ सेवेंटी एट लाख। तो यूपी नंबर वन पे है, राजस्थान नंबर टू पे है। That means in terms of total numbers of livestock Rajasthan comes after UP only. UP number one, then number two is Rajasthan. तो यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ देखो पाँच करोड़ अड़सठ लाख आ रहा है बीसवीं सेंसस में, जबकि उन्नीसवीं सेंसस में क्या था पाँच करोड़ सतहत्तर लाख। That means livestock के नंबर्स में डिक्रीमेंट हुआ है। तो livestock of Rajasthan decreased by one point six six percent in twentieth livestock census as compare to nineteenth livestock census. ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इंक्रीज नहीं हुआ है, लाइव स्टॉक की नंबर्स डिक्रीज हुए हैं राजस्थान में, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब एक एक करके जितने भी इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं जिनको राजस्थान में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है, जो अपने आप में रिसोर्सेज की तरह अपनी एक एक्टिविटीज़ को इन्वॉल्वमेंट या एक्टिविटीज़ को इंपॉर्टेंस प्रोवाइड करवाते हैं, तो उनमें पहले अपन काउ की बात करेंगे और सेकंड अपन बफेलो की बात करेंगे। आज केवल दो की बात करेंगे, नेक्स्ट मैं कल अपलोड करूँगा वीडियो। तो काउ की अगर बात करें तो काउ तो केवल काउ, तो कैटल बोल दिया जाता है इनको, जिसमें मेल फीमेल काफ सब आ गए इसके अंदर। ओके, तो इसमें देखोगे आप काउज सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, ये प्रीवियस हाईएस्ट और लोवेस्ट जो है प्रीवियस सेंसस का है, क्योंकि अभी लेटेस्ट का मैंने बताया था आपको ये आया नहीं है। ओके, तो प्रीवियस और हाईएस्ट, लोवेस्ट और हाईएस्ट नंबर की अगर बात करें एनिमल्स की, तो वो प्रीवियस सेंसस के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ। I am repeating this thing, आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि ट्वेंटियथ सेंसस का अभी तक डेटा पूरा अच्छे से क्लियरली नहीं आया है। तो जब तक अपने पास में जो डेटा अवेलेबल है, देखो गवर्नमेंट जब तक डेटा रिलीज नहीं करे ना, तब तक जो डेटा ऑलरेडी गवर्नमेंट डोमेन में अवेलेबल है वो डेटा हमारे लिए हमेशा सही है, because we are pursuing the exam for for assisting the government. ठीक है, गवर्नमेंट को असिस्ट करने के लिए जा रहे हैं अपन, अगेंस्ट नहीं जा सकते। Getting my point. Highest है उदयपुर में गायें और लोवेस्ट है धौलपुर में, ये ध्यान रखना। अगर टोटल नंबर्स की बात की जाए कैटल्स की, तो राजस्थान का देश में छठवां नंबर आता है। नाइनटीन्थ Livestock census के अंदर गायों की संख्या थी वन पॉइंट थ्री थ्री करोड़, जबकि ट्वेंटियथ में बढ़ के होगी वन पॉइंट थ्री नाइन करोड़। तो टोटल क्या हुआ इंक्रीमेंट, तो इंक्रीमेंट कितना हुआ four point four one percent. This is very important Very important, very important data, please note it down. फिर अब बात करते हैं कि राजस्थान में कौन-कौन सी ब्रीड्स मिलती हैं, कौन-कौन से तरीके की, कौन-कौन सी क्वालिटी की गायें मिलती हैं। तो इनमें पहली है Rathi. Rathi है वो आपका नॉर्दर्न राजस्थान और नॉर्थ वेस्टर्न राजस्थान के पोर्शन मिलते हैं, जिसमें गंगानगर, जैसलमेर, चूरू, बीकानेर इस वाले रोड पोर्शन में मिलती हैं। ये जो है रेड सिंधी और साहीवाल करके गाय की जो ब्रीड आती है उनका मिक्सचर है। Rathi जो है रेड सिंधी और साहीवाल इनका मिक्सचर है और इसे कामधेनु ऑफ राजस्थान भी कहते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये मिल्क प्रोडक्शन में बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है राजस्थान में अगर देखा जाए तो। नंबर टू है Tharparkar. Tharparkar थार से नंबर हो गया, और Tharparkar डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में अपन ने बात की थी कि Tharparkar that means Thar को क्रॉस करके आप जाओ तो वहाँ पर आपको मिलेगी, that means Pakistan की बात हो रही है। तो इसका ओरिजिन प्लेस जो है वो है मालानी विलेज बाड़मेर में, थार वाले रीजन के अंदर ही। इसका नाम, इस गाय की जो ब्रीड है Tharparkar, इसके और नामों से भी जाना जाता है, जैसे मालानी, क्योंकि ओरिजिन ही यहाँ मालानी विलेज से है, और दूसरा Tharparkar है, थार से मतलब थार डेजर्ट से रिलेटेड है, तो थारी ब्रीड भी बोल दिया जाता है इसको। ये कौन कौन से जिलों में मिलेगी? सिंपल है, जैसलमेर की जैसलमेर वाला, बाड़मेर, जोधपुर, यहीं पर थार डेजर्ट स्प्रेडेड है, और साथ में जालोर वाला रीजन है। ठीक है, इसका मतलब साउथ वेस्टर्न राजस्थान वाले रीजन में मिलती है Tharparkar. तो अगर मैप में आपको बताऊं, यहाँ पे अगर वेस्टर्न राजस्थान का मैप यहाँ पे अपन बनाएं तो इस वाले रीजन में तो मिलती है Rathi, ये जहाँ पे गंगानगर, बीकानेर, चूरू और जैसलमेर, और इस वाले रीजन में मिलती है Tharparkar. इसमें कौन कौन से जिले आएंगे? जैसलमेर, जोधपुर, जालोर और बाड़मेर। इस तरीके से समझ गए होंगे आप मैप को। अब यहाँ पे ब्रीड को आप देख लो, देखो ये तो है Rathi, ठीक है, और ये है Tharparkar. दोनों को एक बार ध्यान से देख लो, इनकी हाइट का डिफरेंस देख लो, हम्प का देख लो डिफरेंस, हॉर्न्स का देख लो, सींग देखो इनके किस तरीके से छोटे हैं, इसके किस तरीके से बिल्कुल ढले हुए हैं, इसका जो हम्प है बिल्कुल छोटा है। इस तरीके से आप देख सकते हो सारे के सारे स्ट्रक्चर, इनकी जो फिजिकलिटी है, डिफरेंसेस, ठीक है। मिल्क प्रोडक्शन में था ये Rathi बहुत ज़्यादा मतलब एडवांस्ड है, सिग्निफिकेंट है। तो ये इमेजेस थोड़ा दिमाग में सेट कर लो, Rathi और Tharparkar. फिर देखते हैं नंबर थ्री Kankrej और नंबर फोर सांचोरी। Kankrej, Kankrej जो है इसका ओरिजिन माना जाता है run of Kutch. Run of Kutch का मतलब गुजरात से इसका ओरिजिन है, तो इसका मतलब गुजरात से कनेक्टेड ही कुछ जिलों के अंदर इसका कहीं ना कहीं प्रेवलेंस मिलेगी। तो वो कौन कौन से हैं? बाड़मेर, जालोर में सांचोर जगह है, वहाँ वहाँ सिरोही, पाली और जोधपुर, इन वाले रीजन्स के अंदर Kankrej मिलती है। और इनका जो मेन काम है वो है वेट कैरियर। वेट कैरियर का मतलब भार ढोने का काम करती हैं। और इनकी जो हॉर्न्स हैं, मतलब सींग, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं इनको। और ये जो जब चलती हैं तो इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। आपने गायों के जत्थे देखे होंगे रोड के आसपास जब चलते हुए दिखाई देते हैं तो वो Kankrej या सांचोरी के होते हैं जिनके बड़े बड़े सींग होते हैं। अभी इमेज दिखाऊंगा तब आपको क्लियर हो जाएगा। और इनकी Kankrej की जो है ये कैटेगरी लगभग लगभग सिमिलर होती है सांचोरी कैटेगरी। अब सांचोरी कैटेगरी कहाँ है? वही सांचोर जालोर में है, सिरोही, उदयपुर, पाली इस वाले रीजन में, और ये Kankrej के सिमिलर है। तो ये दिखने में एक जैसी होती है। डिफरेंस इतना सा ही है कि Kankrej का जो ओरिजिन, बेसिक ओरिजिन बताया जाता है वो हो गया रन ऑफ कच्छ, जबकि सांचोरी का जो है वो राजस्थान के अंदर। That means कि Kankrej का ही डेराइव्ड वर्जन है या फिर कुछ वेरिएशन आ गए, वो ही सांचोरी ब्रीड बन गई गाय की। अब देखो आप यहाँ पे इमेज देखोगे, सींग देखो इनके, ऐसे सींगों वाली गाय आपने देखी होगी बहुत ज़्यादा रोड के ऊपर चलते हुए, ठीक है। ये देखो, ये सांचोरी है, इधर वाली ये सांचोरी है और ये Kankrej है। इनमें बहुत सारी सिमिलैरिटी भी है। ये थोड़ा सा हाइट में ज़्यादा है, ये हाइट में थोड़ा कम है। सींग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है इनके, देखो पाँव पतले भी हैं इनके, और इनकी वॉकिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। पीछे वाली इस गाय का देखो सींग और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो इस तरीके से सांचोरी और Kankrej के बारे में अपन ने देखा। नेक्स्ट, नागौरी और Gir. नागौरी की बात करें तो ये नागौर, जोधपुर और बीकानेर वाले रीजन में मिलती है और इसका ओरिजिन है वो है सुहालक रीजन है, सुहालक प्रदेश नाम से एक जगह है, सुहालक प्रदेश है नागौर में, वहाँ से इसका ओरिजिन माना जाता है। इसका काम क्या है? देखो हल जोतने के अंदर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मतलब कहने का मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई, और फास्ट रनिंग, दौड़ने में बहुत ज़्यादा तेज़ होती हैं ये। और इनकी टांगें जो होती हैं वो स्लिम और स्ट्रॉन्ग, मतलब पतली और ज़्यादा ताकतवर, एकदम स्ट्रॉन्ग होती है इनकी टांगें। ये इनकी फीचर्स हैं। ये जो मैं लाइनें आपको दिखा ना यहाँ पे, इन लाइनों के अंदर आपको एज it is चीज़ों को एक बार थोड़ा सा दिमाग, दिमाग में इमेजिन करना पड़ेगा, क्योंकि इस इनडायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। Which among the following is the breed which is being, which is being considered in the following side passage, और उसके अंदर बोल दे कि नागौर जोधपुर बीकानेर वाले रीजन में मिलती है, नागौर से उसका ओरिजिन है और फास्ट रनिंग के लिए फेमस है, तो बताओ कौन सा है इसका आंसर। ऑप्शन में दे दे Gir, नागौरी, Kankrej और जुराठी है उनमें से, तो नागौरी। तो इस तरीके से क्वेश्चन मैंने आपको बताया कैसे क्वेश्चन आते हैं इनके अंदर, ठीक है। तो इनकी स्पेसिफिकेशन जो है वो आप ध्यान से रिमाइंड करना और याद रखना इन चीज़ों को। नेक्स्ट है Gir. Gir की बात करें तो इसका सिर जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा हैवी, हैवी फोरहेड होता है, बहुत ज़्यादा। और इसके हॉर्न्स जो होते हैं, सींग जो होते हैं, वो नीचे की तरफ यूँ मुड़े हुए रहते हैं। आप इन देखेंगे टर्न, मतलब नीचे की तरफ ड्रॉप्ड रहते हैं, और उन्हीं की सींगों की डायरेक्शन को फॉलो करते हुए इनके कान होते हैं, कान भी ड्रॉपिंग कर्व्ड होते हैं, कहने का मतलब यूँ नीचे यूँ लटके हुए रहेंगे। अभी देखेंगे अपन इमेज। और ओरिजिन है इनका तो नाम से ही Gir, Gir का मतलब Gir फॉरेस्ट, जो कि काठियावाड़, काठियावाड़ वाला रीजन कौन सा आ जाता है गुजरात का। जब आप मैप देखोगे इस तरीके से गुजरात का मैप बनता है पूरा। ये तो कच्छ वाला रीजन है और ये वाला रीजन है काठियावाड़, और यहाँ पर जूनागढ़ वाले, जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में Gir फॉरेस्ट है नीचे की तरफ, ठीक है, यहाँ जो हाईलाइट मैं कर रहा हूँ उस वाले रीजन में, तो वहाँ से इसका ओरिजिन माना जाता है। इसको अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जैसे रेंडा और अजमेरा। ये बहुत इंपॉर्टेंट गाय के ब्रीड है रेंडा और अजमेरा के नाम से। ये राजस्थान में कहाँ कहाँ मिलती है? अजमेर में मिलती है, भीलवाड़ा में मिलती है, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, बूंदी। That means कि गुजरात से जिसकी बॉर्डर लगती है उस रीजन में ये मिलती है। अब देखो आप यहाँ पे, ये तो है आपके सामने ऊपर वाली तो नागौरी। नागौरी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बताया था अपन ने, देखो टांगे लंबी है, पतली है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बाहर ढोने के अंदर ज़्यादा है, दूध का इतना प्रोडक्शन नहीं होता, बाकी ये इन भागने में बहुत तेज़ होती हैं, ठीक है, टांगे स्ट्रॉन्ग और पतली होती हैं इनकी। दूसरा इधर देख लो आप, Gir के अंदर सींग नीचे की तरफ टिल्टेड है, सिर देखो कितना बड़ा है, ठीक है, कान देखो नीचे की तरफ घूमे हुए हैं, ठीक है। तो ये कहाँ पे मिलती है, ओरिजिन कहाँ से है इसका? काठियावाड़ गुजरात से। नेक्स्ट है मालवी, Haryanwi और मेवाती। मालवी जो है, मालवी मतलब मालवा, मालवा प्लेट्यू, ठीक है, मालवा का पठार जिसके बारे में अपन प्रीवियस लेक्चर्स में बात कर चुके हैं, तो उसी से आसपास के रीजन में मिलेगी। तो डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कोटा, झालावाड़ वाले रीजन में मिलती है। ओरिजिन इसका मालावा, मालवा रीजन ऑफ एमपी में माना जाता है। एमपी में मालवा जो रीजन है वहाँ से इसका ओरिजिन माना जाता है। इसका मेन काम अगर देखें तो मिल्क प्रोडक्शन इसका थोड़ा कम रहता है, पर वेट कैरियर मतलब भार ढोने में ये बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है, बहुत ज़्यादा सही सूटेबल है। नेक्स्ट है Haryanwi. Haryanwi से तो नाम से आपको प-, हरियाणवा ही नहीं है, Haryanwi है ये, सॉरी Haryanwi है। ये राजस्थान में कहाँ मिलती है? जिन जिन डिस्ट्रिक्ट्स की हरियाणा से बॉर्डर लगती है उन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर मिलती है, जिसके बारे में अपन ऑलरेडी देख चुके हैं कि राजस्थान के कौन-कौन से ज़िले हरियाणा से अपनी बॉर्डर लगाते हैं। हो सके तो कमेंट बॉक्स में बताना मुझे, कम से कम पाँच के तो नाम बताओ आप, ठीक है। ओरिजिन की बात करें तो हरियाणा के हिसार और रोहतक से इनका ओरिजिन माना जाता है, और इनकी बॉडी जो होती है वो बिल्कुल मस्क्यूलर होती है, और सर के बीच में एक बल्ज होता है, सर के बीच में हल्का सा ये उठा हुआ पोर्शन होता है, वो अभी देखेंगे अपन इमेज के अंदर कि वाकई में होता है कि नहीं होता। ये मिल्क प्रोडक्शन में और वेट कैरिंग कैपेसिटी इनकी बहुत अच्छी होती है, दोनों के अंदर बहुत बढ़िया ब्रीड है Haryanwi. Then comes Mewati. Mewat वाला रीजन, जो हरियाणा का जो मेवात वाला रीजन है उससे रिलेटेड कौन से ज़िले आते हैं राजस्थान में, तो वो आ जाते हैं कौन से, अलवर और भरतपुर। तो यहाँ पर ये मिलती है, और इसका काम क्या है, प्लोइंग और वेट कैरियर, वही ताकतवर है और हल हल जोतने के और भार ढोने के काम आती हैं। अब देखो आप यहाँ पे मालवी, ठीक है, स्ट्रॉन्ग है बिल्कुल, मिल्क प्रोडक्शन कम पर वो कैपेसिटी क्या मतलब ज़्यादा एक तरीके से ज़्यादा बाहर ज़्यादा ढोने की कैपेसिटी है। यहाँ पे आप देखोगे ये Haryanwi है, one second one second, this is Haryanvi, yes ये Haryanwi है। Haryanwi की आप देखो इसका मुंह लंबा होता है, नोटिस करो आप चीज़ों को, एक तो मुंह लंबा होता है, साथ में सिर के बीचों बीच ये उभार होता है, बाकी और गायों के होता है हल्का सा, पर इसके सबसे ज़्यादा होता है और मुंह थोड़ा लंबा होता है Haryanwi का। ठीक है, मिल्क प्रोडक्शन भी ठीक है इसका। और ये फिर लास्ट में आ जाती है अपनी मेवाती, ये देखो मेवाती। इस तरीके से गाय की इंपॉर्टेंट ब्रीड्स जो इंडिया में, इंडिया की बात करें वो भी राजस्थान की अगर अपन बात करें तो उनके बारे में अपन जानने की कोशिश की। और कुछ जो ब्रीड्स हैं राजस्थान में मिलती हैं वो फॉरेन ब्रीड्स हैं, मतलब विदेशों से लाई हुई ब्रीड्स हैं, जिनमें आती हैं जर्सी, हॉलिस्टीन और रेड डेन। ये तीन इंपॉर्टेंट स्पीसीज ब्रीड्स हैं गाय की जो राजस्थान में मिलती हैं। तो जर्सी जो है वो अमेरिका से लाई गई है और इसका काम क्या है, ये मेनली सिग्निफिकेंस है, सिग्निफिकेंट है leading milk production, milk production बहुत ज़्यादा होता है इसका। ठीक है, हॉलिस्टीन जो है वो हॉलैंड और अमेरिका का है, दो गायों की ब्रीड का मिक्स करवा करके एक डेराइव्ड वर्जन है, हाइब्रिड है हॉलिस्टीन, वो भी मिल्क प्रोडक्शन के लिए ही फेमस है। और साथ में है रेड डेन, ये डेनमार्क की है, ये भी मिल्क प्रोडक्शन के लिए ही फेमस है। तो ये अपने को ध्यान रखना, कई बार पूछ लिया जाता है जर्सी, हॉलिस्टीन, रेड डेन ये कौन सी स्पीसी या कौन सी कैट मतलब एनिमल से रिलेटेड है, एसोसिएटेड है, तो वहाँ पर आंसर अपना हो जाएगा कैटल या फिर काउ, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। फिर अपन देखते हैं कि जो गायों से रिलेटेड कुछ हाउसेज हैं इंडिया इंडिया के अंदर, उनमें से दो हाउसेज, टू काउ हाउसेज, जिनको गौ सदन बोला जाता है, गायों को आपको पता होगा गौ बोला जाता है, तो गौ सदन है वो दौसा में और कोडमदेसर करके जगह है बीकानेर में, वहाँ पर वर्किंग है। ये अपने को ध्यान रखना है कि दो काउ हाउसेज राजस्थान में एक्टिवली काम करते हैं, एक तो दौसा में है, एक दूसरा है कोडमदेसर बीकानेर के अंदर। फिर बात करें अगर तो काउ ब्रीडिंग सेंटर, जहाँ पर एक तरीके से बुल सीमन और एग्स ऑफ काउ इनको फर्टाइल कराया जाता है। इनकी फर्टाइल कराने की जो एक्टिविटी होती है, ब्रीडिंग का जो काम होता है कि अच्छी क्वालिटी की जो काउ ब्रीड्स हैं उनका रिप्रोडक्शन सिस्टम कंटिन्यू चलता रहे और मिल्क की रिक्वायरमेंट जो राजस्थान में है उसको फुलफ़िल कर सकें। राजस्थान में अपने को पता है बीफ, इंडिया में बीफ तो बैन है, तो बीफ का तो कोई पर्पज़ बनता नहीं है, पर मिल्क की डिमांड अपने बहुत ज़्यादा होती है। इंडिया वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा मिल्क, सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर भी है, तो सबसे बड़ा मिल्क कंज्यूमर भी है। तो वैसी ही बात अपने राजस्थान पे भी अप्लाई होती है। तो अच्छी क्वालिटी की जो मिल्क प्रोडक्शन में अच्छी क्वालिटी की जो ब्रीड्स हैं गायों की, तो उनकी ब्रीडिंग करवाने के लिए अलग अलग सेंटर्स हैं। तो उनमें चार इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है डग झालावाड़ में, वहाँ पर मालवी और Gir का होता है ब्रीडिंग का काम। एक है कुम्हेर भरतपुर में, वहाँ पर हरियाणा वाली ब्रीड जो Haryanwi ब्रीड थी। नागौर के अंदर जो है वहाँ पे नागौरी ब्रीड का काम होता है यहाँ पर। और साथ में जो बुल्स हैं, बुल्स रियरिंग मतलब कई बार बाहर ढोने का, आपने न्यूज़ भी पढ़ी होगी कि एक सांड इतने का बिका है, ठीक है, वो जो खरीदना, खरीद फरोख्त जो चलती है, वो सारी चीज़ें होना, एक ब्रीड को प्रिजर्व करके रखना कि हाँ कैसे भी करके आने वाले टाइम पे ये जो Breeds हैं, हमारी नेटिव Breeds हैं, ये ख़त्म नहीं होनी चाहिए। तो उनके लिए बुल रियरिंग का भी एक सेंटर है, वो है रामसर करके जगह है Ajmer में, वहाँ पर ये चलता है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, उनके बारे में अपन ने जानने की कोशिश की काउज़ के बारे में। अब बात करेंगे अपन बफेलो के बारे में। बफेलो की अगर बात करें तो previous census which was nineteenth livestock census which was conducted in 2012, as per that highest number of buffaloes are in Alwar और लोएस्ट कहाँ पर मिलेगी, जैसलमेर के अंदर। राजस्थान का यूपी के बाद में दूसरा नंबर आता है और गायों में कौन सा था, छठवां नंबर। नाइनटीन Livestock census में बफेलोज का नंबर था राजस्थान में 1.3 करोड़, जबकि 20th Livestock census हुआ तो उसमें कितना आया, 1.37 करोड़, that means increased by 5.33, मतलब गायों की संख्या भी बढ़ी है और बफेलोज की संख्या भी बढ़ी है। बफेलोज के ऊपर research and breeding centre establish किया गया है वल्लभ नगर उदयपुर में। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आप ध्यान रखना कि buffalo research and breeding centre कहाँ पर है, तो ये वल्लभ नगर उदयपुर में लोकेटेड है। अब डिफरेंट Breeds की बात करें बफेलो में जो राजस्थान में मिलती हैं, तो उनमें सबसे पहली है Murra. ये बहुत ही कॉमन ब्रीड है जो अपन आप अपने आसपास में अगर कहीं देखी होगी तो ये तो दिख ही जाती है, राजस्थान में बहुत ज़्यादा है ये प्रेवलेंट। तो इसका जो मेजर एरिया देखा जाए कहाँ पर ये ज़्यादा मिलती है, तो अलवर, उदयपुर, गंगानगर और भरतपुर वाले रीजन में मिलती है। और राजस्थान में जितनी भी बफेलो की Breeds हैं उनमें सबसे ज़्यादा number, highest number of the buffaloes किस ब्रीड की मिलेंगी अपने को, Murra ब्रीड की। इसका ओरिजिन जो है वो पाकिस्तान से माना गया है, वो है मोट गुमरा नाम से जगह है। This is very important fact, you must remember it. और मिल्क प्रोडक्शन के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, पर डे 10 से 12 किलो देती है ये दूध। Jafrabadi दूसरी भैंस आ गई, उसकी जो ओरिजिन है वो काठियावाड़ गुजरात, वही Gir फॉरेस्ट वाला रीजन आ गया। काठियावाड़ मैंने बताया था, जो नीचे वाला पेनिनसुला है गुजरात वाले पोर्शन में वो आ जाता है। और इसमें ये कहाँ कहाँ पर मिलती है, गुजरात से अटैच कौन कौन से ज़िले हो गए, सिरोही, उदयपुर, बस एक झालावाड़ है थोड़ा सा दूर निकल जाता है, वहाँ पर भी Jafrabadi भैंसें मिलती हैं। अब देखो यहाँ पे ये ब्रीड तो आपने नॉर्मली देखी होगी, ये तो है Murra, और ये देखो बड़े सींग और इस तरीके से नीचे यूँ घूम करके, ये है Jafrabadi.
थोड़ा सा ध्यान से देख लेना इन इमेजेस को, क्लियर रहे इमेज। नेक्स्ट, मेहसाणी, ओरिजिन मेहसाणा गुजरात से माना जाता है और जालोर सिरोही बाड़मेर वाले रीजन में, वही उदय गुजरात से कनेक्टेड जो ज़िले हैं उनमें मिलती है। सूरती, सूरत से हो गया क्लियर, सूरत वाला, सूरत कहाँ पर है? काठियावाड़ वाले रीजन में, तो ओरिजिन गुजरात से है और सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिलती है ये? उदयपुर वाले रीजन में मिलती है। और इसके अलावा नागपुरी और भदावरी ये भी मिलती है राजस्थान के अंदर। तो कई बार भैंसों के ऊपर जो क्वेश्चन आता है वो देखो यूजुअली ये पूछा जाता है कि Murra, Jafrabadi <clears throat> सॉरी सूरती, नागपुरी, भदवारी, मेहसाणी, ये कौन सी लाइव स्टॉक की किसकी ब्रीड्स हैं, तो यहाँ पर बफेलो आंसर आ जाएगा। Murra के, Murra जिसको, एक सेकंड, Murra जिसको खुंडी भी बोला जाता है, इसका ब्रीडिंग सेंटर भी स्टैब्लिश किया हुआ है कहाँ पर? कुम्हेर भरतपुर। कुम्हेर भरतपुर में कौन सी गाय का ब्रीडिंग सेंटर था? Haryanwi, ठीक है। वहाँ पर भैंस के लिए, Murra के लिए जिसको खुंडी भी बोला जाता है, उनका ब्रीडिंग सेंटर है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेहसाणी और सूरती, ये देखो मेहसाणी और ये सूरती, लंबी गर्दन थोड़ी सी सूरती वाले की। तो इस तरीके से अपन ने भैंस की, गायों की ब्रीड्स के बारे में देखा विद लेटेस्ट डेटा, जो इकोनॉमिक सेंसस के, सॉरी इकोनॉमिक सर्वे जो आता है उसके साथ में जो डेटा आता है उसको मैंने यहाँ पे इन्वॉल्व किया है। तो आप लेटेस्ट डेटा के साथ अपडेटेड हो तो टेंशन लेने की बात नहीं है, ये डेटा अपना रेलेवेंट रहेगा। 2019 में देखो अगर डेटा रिलीज़ हुआ है, 2018 में अगर ये कंडक्ट हुई थी सेंसस, 2017 की शेड्यूल थी, तो कम से कम 2022 तक तो ये रेलेवेंट है डेटा, ठीक है। बाकी और आगे अपन देख लेंगे, तब तक आप सेलेक्ट हो जाओगे। चलो ठीक है, thank you very much for watching this video. Please spread the knowledge जिससे कि हमें एक प्रमोशन मिले। Thank you.